नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 10 जनवरी, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार विधान परिषद सचिवालय में प्रतिवेदक के 11 पदों पर निकली भर्ती। बिहार की नई IT नीति निवेशकों के लिए साबित होगा मील का पत्थर। राज्य में अब तक चौदह हजार शिक्षकों का वेतन कटा। पंकज त्रिपाठी की सोच की कायल हुई प्रियंका चोपड़ा। ट्रेन में सफर करने के दौरान अगर गिर जाए कोई जरूरी सामान तो पाएं ऐसे। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार की अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार विधान परिषद सचिवालय में प्रतिवेदक के 11 पदों पर निकली भर्ती। बिहार विधान परिषद की ओर से प्रतिवेदक के 11 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह बिहार विधान परिषद की official website biharvidhanparishad.gov.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की शुरुआत आज यानी कि 10 जनवरी 2024 से हो रही है। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 30 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार ने राज्य केंद्र सरकार से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि प्राप्त की हो, हिंदी में आशुलेखन गति 150 शब्द प्रति मिनट होनी चाहिए। इसके साथ ही अभ्यर्थी के पास संबंधित कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। बिहार की नई IT नीति निवेशकों के लिए साबित होगा मील का पत्थर। बिहार सरकार के द्वारा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के उद्योग को बढ़ावा देने के लिए IT policy 2024 की शुरुआत कर दी गई है, जिसके तहत उद्यमियों को विशेष सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। इस बारे में विभाग के मंत्री इसराइल मंसूरी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस नीति के तहत बिहार, बिहार के बाहर या देश के बाहर रहने वाले यहां आकर IT के क्षेत्र में रोजगार कर सकते हैं। इसके अलावा बिहार के युवाओं को भी रोजगार का अवसर मिलेगा। वहीं विभाग के सचिव अभय कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि जो उद्योगपति बिहार में IT के क्षेत्र में पूंजी निवेश करना चाहते हैं उनको 30% का अनुदान दिया जाएगा, यानी 100 करोड़ में 30 करोड़ रुपए का अनुदान सरकार की ओर से दिया जाएगा। अगर कोई अनुदान पर काम नहीं करना चाहता है तो उन्हें 10% वार्षिक ब्याज का अनुदान मिलेगा। वहीं अगर बियाडा की जमीन न लेकर दूसरी जगह जमीन लीज पर लेता है तो उन्हें 50% का अनुदान मिलेगा। यह सुविधा 5 वर्षों तक के लिए होगी। साथ ही उद्योग लगाने वालों को बिजली बिल में भी प्रति वर्ष 25% अनुदान मिलेगा। यह भी 5 वर्षों तक के लिए होगा। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे Suchitra Bhattacharya के बारे में। Suchitra Bhattacharya का जन्म आज ही के दिन 1950 में हुआ था। यह एक भारतीय उपन्यासकार थी जिन्हें हेमंतर पाखी, कछेर मानसू, अलिक सुख, इच्छे और कचेर देवल जैसी कृतियों के लिए जाना जाता है। एक लेखक के रूप में अपने करियर के दौरान उन्होंने 20 से अधिक उपन्यासों और कई लघु कहानियों की रचना की। उनके उपन्यास दहन को उन्नीस की फिल्म दहन में रूपांतरित किया गया था और उनके उपन्यास इच्छर गाच, अलिख सुख और रामधनु रंग को शिव प्रसाद मुखर्जी द्वारा फिल्मों में रूपांतरित किया गया था और उनके उपन्यास उन्नयो बवा सांतो को अदिति रॉय द्वारा एक टेलीविजन फिल्म में रूपांतरित किया गया था। Suchitra Bhattacharya को कई पुरस्कार मिले, जिनमें 2004 में कलकत्ता विश्वविद्यालय से बबून मोहिनी पदक, नंजना गुड्डू थिरुमलंबा राष्ट्रीय पुरस्कार, कथा पुरस्कार, ताराशंकर पुरस्कार, द्विजेंद्र लाल शामिल है। 2001 में कल्याणी से पुरस्कार, भारत पुरस्कार, साथ ही भारत निर्माण पुरस्कार, साहित्य सेतु पुरस्कार और 2012 में मती नंदी पुरस्कार, 2004 में शैलजानंद स्मृति पुरस्कार, 2015 में दिनेश चंद्र स्मृति पुरस्कार मिला। Suchitra Bhattacharya को 12 मई 2015 को पैंसठ वर्ष की आयु में दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। Moinul Haq Stadium का होगा कायाकल्प। बीते दिनों बिहार की राजधानी Patna में स्थित Moinul Haq Stadium में मुंबई और बिहार की टीम के बीच चार दिनों की रणजी ट्रॉफी खेली गई थी, लेकिन इस दौरान मैदान में कई जगहों पर डेंजर का बोर्ड भी लगाया गया था, जिसकी तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही थी। ऐसे में अब इस स्टेडियम को लेकर बीसीए के सीईओ मनीष राज के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि यह स्टेडियम रेंट पर है, जबकि मैदान की देखभाल बीसीए के द्वारा की जाती है। उन्होंने कहा कि हमारे अधिकार में अधिकतर मैदान और पवेलियन का देखभाल आता है। मैदान अच्छी स्थिति में है, लेकिन दर्शकों का दरगाह का हाल बेहाल है। इसी को लेकर हर जगह डेंजर का बोर्ड लगाया गया था। हमें यह सूचना मिली है कि इस स्टेडियम को सरकार की ओर से नए सिरे से निर्माण करने की योजना बनाई जा रही है। वहीं इसके अलावा इस पर भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी के द्वारा कहा गया कि इस स्टेडियम का जीर्णोद्धार करने की योजना है, पूरे स्टेडियम को तोड़कर नए सिरे से विकसित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की इच्छा है कि स्टेडियम को बेहतर तरीके से अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनाया जाए। ट्रेन में सफर करने के दौरान अगर गिर जाए कोई जरूरी सामान तो पाएं ऐसे। कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि ट्रेन से सफर करने के दौरान चलती ट्रेन से हमारा कोई जरूरी सामान जैसे फोन, पर्स इत्यादि नीचे गिर जाता है, तो उस स्थिति में हम काफी परेशान हो जाते हैं और हमें ये मालूम नहीं होता कि हम वो सामान कैसे वापस पाएं। बता दें कि ऐसी स्थिति में आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बल्कि इस तरह की स्थिति में आप सबसे पहले रेलवे ट्रैक के साइड पर लगे हुए पोल पर लिखे नंबर या साइड ट्रैक का नंबर नोट कर ले। इसके बाद आरपीएफ और एक सौ बयासी नंबर पर यह सूचना दें कि आपका सामान किस पोल या ट्रैक नंबर के पास गिरा है, ताकि उस पोल या ट्रैक नंबर की मदद से रेलवे पुलिस के द्वारा आपके सामान को ढूंढने में आसानी होगी और आपको आपका सामान मिलने का भी चांस बढ़ जाता है। मालूम हो कि इस नंबर पर आप किसी भी टाइम मदद के लिए संपर्क कर सकते हैं। वहीं वहीं इसके अलावा आप जीआरपी का हेल्पलाइन नंबर एक पाँच एक दो पर भी कॉल कर मदद मांग सकते हैं। उत्तर बिहार में बिछेगा उद्योगों का जाल, 35% रेडीमेड गारमेंट्स उद्यमी का हुआ चयन। मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना के तहत बिहार सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा उत्तर बिहार को रेडीमेड गारमेंट का हब बनाने के लिए 35% ऐसे लाभुकों का चयन किया गया है जिनके द्वारा इस उद्यम के लिए आवेदन किया गया था। बता दें कि इस योजना के तहत राज्य के कुल एक हजार दो सौ सैंतालीस लाभुकों का चयन किया गया है, जो बिहार के विभिन्न जिलों से आते हैं, जिनमें muzaffarpur, samastipur, मधुबनी, sheohar, दरभंगा, पूर्वी चंपारण और पश्चिम चंपारण शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत चयनित हुए लाभुकों को 20 लाख रुपए तक का लोन राज्य सरकार की ओर से उपलब्ध करवाया जाएगा। इसमें से 50 फीसदी सब्सिडी दी जाएगी। वहीं इस योजना के तहत उत्तर बिहार के तिरहुत क्षेत्र में 113, चंपारण में 133 और मिथिला क्षेत्र में एक सौ बावन फैक्ट्रियां लगेंगी। बिहार भवन में मकर संक्रांति पर परोसा जाएगा भागलपुर का कतरनी चूड़ा। दिल्ली स्थित बिहार भवन में मकर संक्रांति के अवसर पर विशिष्ट महानुभावों को बिहार के भागलपुर का कतरनी चूड़ा परोसा जाने वाला है। ऐसे में इसको लेकर बिहार भवन के आयुक्त के द्वारा भागलपुर के जिलाधिकारी को एक पत्र लिखा गया है और उनसे 11 जनवरी 2024 तक 300 किलो चूड़ा की मांग की गई है, जिसके बाद इस बात की जानकारी डीएम के द्वारा जिला कृषि पदाधिकारी को दे दी गई है। वहीं इस बारे में जिला कृषि पदाधिकारी अनिल कुमार यादव के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार चूड़ा भेजने के लिए बैग तैयार करवा लिया गया है और साथ ही चूड़ा को सुल्तानगंज से कतरनी उत्पादक किसान मनीष कुमार सिंह के द्वारा तैयार किया जा रहा। वहीं इन सब के अलावा नोएडा में चल रहे इंड्स फूड, जिसका आयोजन केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय और trade promotion council of India के संयुक्त तत्वावधान में हुआ है, उसमें भी कतरनी की धूम मची हुई है। हिट एंड रन कानून के खिलाफ 27 जनवरी से बेमियादी हड़ताल। बिहार मोटर ट्रांसपोर्ट फेडरेशन के प्रदेश अध्यक्ष उदय शंकर प्रसाद सिंह के द्वारा हिट एंड रन कानून को लेकर कहा गया कि केंद्र सरकार को 26 जनवरी 2023 तक का समय दिया गया है ताकि वो कानून को रद्द करे या उसमें संशोधन करे, क्योंकि इसके बाद इस कानून के खिलाफ 27 जनवरी 2024 से राज्य के ट्रक, बस और ऑटो चालक हड़ताल पर जाएंगे। वहीं बिहार ट्रक एसोसिएशन के अध्यक्ष भानु शेखर के द्वारा इस पर कहा गया कि चालकों की मांग जायज है, इसलिए ट्रक मालिक भी उनका समर्थन कर रहे हैं। वहीं all India road transport federation के प्रदेश महासचिव राजकुमार झा के द्वारा कहा गया कि नया कानून गरीबों को परेशान करने वाला है, ऐसे में हम सभी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने वाले हैं। इससे आम लोगों को परेशानी होती है तो इसकी जिम्मेदारी केंद्र सरकार की होगी। बिहार के पर्यटन में आज हम बात करेंगे चंद्रशेखर सिंह संग्रहालय के बारे में। चंद्रशेखर सिंह संग्रहालय बिहार के जमुई में स्थित है। इसकी स्थापना राज्य सरकार द्वारा आसपास के क्षेत्र की पुरावशेषों को संरक्षित करने के उद्देश्य से की गई थी। संग्रहालय का नाम बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री श्री चंद्रशेखर सिंह के नाम पर रखा गया था। चंद्रशेखर सिंह संग्रहालय में पुरातात्विक वस्तुओं का विशाल संग्रह है। इस संग्रहालय का सबसे महत्वपूर्ण तत्व गुप्त और पाल काल की पत्थर की मूर्तियां हैं। चंद्रशेखर सिंह संग्रहालय सोमवार और सरकारी छुट्टियों को छोड़कर सभी दिन सुबह साढ़े दस बजे से शाम साढ़े चार बजे तक खुला रहता है। संग्रहालय में महान पुरातत्वीय महत्व के पुराने पत्थर और एक सौ अठहत्तर मूल्यवान वस्तुएं संग्रहित है। राज्य में अब तक चौदह हजार शिक्षकों का वेतन कटा। 5 जनवरी 2024 के निरीक्षण रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार 1 जुलाई 2023 से अभी तक राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ाने वाले चौदह हजार शिक्षकों का वेतन काट दिया गया है। बता दें कि शिक्षा विभाग की रिपोर्ट के अनुसार प्रतिदिन चालीस हजार से अधिक स्कूलों का निरीक्षण किया जा रहा है। ऐसे में जो शिक्षक इस दौरान अनुपस्थित पाए गए हैं लेकिन पहले से छुट्टी नहीं ले रखी गई है, ऐसे में इन शिक्षकों के एक दिन का वेतन विभाग के निर्देश पर जिलों द्वारा काट लिया गया है। ऐसे में पाँच जनवरी 2024 के निरीक्षण रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार सबसे अधिक तेईस शिक्षक nalanda जिले से गायब मिले हैं। वहीं दरभंगा से बारह, shiekhpura जिले से दस शिक्षक अनुपस्थित पाए गए हैं। वहीं बारह जिले ऐसे थे जहां बिना पूर्व सूचना के गायब रहने वाले शिक्षकों की संख्या शून्य थी। पंकज त्रिपाठी की सोच की कायल हुई प्रियंका चोपड़ा। बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेताओं में से एक पंकज त्रिपाठी को लेकर बॉलीवुड की देसी गर्ल प्रियंका चोपड़ा के द्वारा उनके एक इंटरव्यू का क्लिप शेयर किया गया है और पंकज त्रिपाठी के द्वारा कही गई बातों को अप्रिसिएट किया गया है। बता दें कि प्रियंका चोपड़ा के द्वारा शेयर किए गए इस क्लिप में पंकज त्रिपाठी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि मैं जीवन में स्लो रहना चाहता हूँ, ठहराव रखना चाहिए, क्यों भागना, कहाँ भागना, कहाँ उड़कर जाना है, हो जाएगा, सब हो जाएगा, इत्मीनान से सांस लो। हमें पता है कि बहत्तर बार धड़कता है या चौरासी बार धड़कता है दिल, छोड़ो यार, हो जाएगा। वहीं इस वीडियो को शेयर करते हुए प्रियंका चोपड़ा के द्वारा हाथ जोड़कर लिखा गया बुद्धिमानी और साथ ही एक्ट्रेस ने पंकज त्रिपाठी को टैग भी किया। ग्यारह से 25 जनवरी तक आम लोगों के लिए गांधी मैदान बंद। गणतंत्र दिवस की तैयारी को लेकर बिहार की राजधानी patna में स्थित गांधी मैदान 11 जनवरी 2024 से 25 जनवरी 2024 तक परेड के रिहर्सल और अन्य तैयारियों को लेकर आम लोगों के लिए बंद रहेगा। इस बात की जानकारी खुद डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा दी गई है। हालांकि 13 जनवरी 2024 को बीपीएससी द्वारा चयनित प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के नवचयनित अध्यापकों को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा। ऐसे में उन दिनों शिक्षकों को एंट्री गांधी मैदान में रहेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गणतंत्र दिवस के कार्यक्रम को लेकर गांधी मैदान में 11 जनवरी से संयुक्त परेड का रिहर्सल शुरू होगा, जो कि 24 जनवरी तक चलने वाला है। वहीं इस रिहर्सल में लगभग एक दर्जन अलग अलग टुकड़ियां शामिल होंगी। बिहार के इस लाल ने 12 साल की उम्र में कर दिखाया ये कमाल। बिहार के युवा हर क्षेत्र में परचम लहराने का काम कर रहे हैं। वहीं अब बिहार के muzaffarpur का रहने वाला स्वर्णमोल रत्न ने 12 साल की उम्र में कुछ ऐसा कर दिखाया है जिससे कि न केवल जिला बल्कि राज्य का नाम भी रोशन हो गया है। दरअसल भारत में क्रिकेट के खिलाड़ियों का रिकॉर्ड रखने वाली वेबसाइट क्रिक हीरोज के द्वारा देश भर के तकरीबन चार करोड़ युवा क्रिकेटरों के 2023 में किए गए प्रदर्शन के आधार पर इमर्जिंग बैटर कैटेगरी के लिए 10 खिलाड़ियों के साथ स्वर्णमोल रत्न का भी चयन किया गया है। मालूम हो कि स्वर्णमोल रत्न के द्वारा बीते साल यानी कि वर्ष 2023 में कुल 117 इनिंग में 5009 रन बनाए गए थे। वहीं एक मैच में विपक्षी टीम के दो सौ छिहत्तर रन का पीछा करते हुए उनके द्वारा अकेले निन्यानवे गेंदों में ग्यारह छक्कों की मदद से एक सौ अड़सठ रन बनाया गया था। वर्तमान में स्वर्णमोल रत्न शिखर धवन के मेंबरशिप में चल रही संस्था पुश स्पोर्ट्स में ट्रेनिंग ले रहे हैं।
दो आईएएस अफसरों को मिला खेल विभाग में अतिरिक्त प्रभार। बिहार सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर बिहार के दो आईएएस अधिकारियों को नई ज़िम्मेदारी दी गई है। दरअसल सामान्य प्रशासन विभाग के प्रधान सचिव बी राजेंद्र को खेल विभाग का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। वहीं ब्रेडा के एमडी महेंद्र कुमार को खेल निदेशक का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। बता दें कि अब खेल विभाग को आवंटित काम में खेलकूद के विकास से संबंधित सभी कार्य, खिलाड़ियों के कल्याण से संबंधित सभी कार्य, खेलकूद से संबंधित आधारभूत संरचना से संबंधित सभी कार्य, खेलकूद विश्वविद्यालय से संबंधित सभी कार्य, बिहार राज्य खेल प्राधिकरण, सरकार के पदाधिकारियों, कर्मियों के लिए गठित खेल से संबंधित संस्थाएँ, खेल से संबंधित राज्य सरकार द्वारा गठित सभी संस्थाएँ, विभाग से संबंधित अधिनियमों का प्रशासनिक प्रभार, विभागीय भवनों का प्रशासनिक प्रभार आदि का निर्धारण एवं प्रशासनिक नियंत्रण शामिल है। बिहार के मौसम में हो सकता है भारी बदलाव। राजधानी patna समेत बिहार के इक्कीस शहरों में बहुत घने कोहरे की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर आशीष कुमार ने बताया कि राज्य में सतही पछुआ और उत्तरी पछुआ हवा का प्रवाह जारी है। एक चक्रवाती परिसंचरण अब समुद्र तल से तीन दशमलव एक किलोमीटर उत्तरी पंजाब पर स्थित है। इसके फलस्वरूप अगले अड़तालीस घंटों के दौरान राज्य के न्यूनतम तापमान में कोई विशेष परिवर्तन होने की संभावना नहीं है। तत्पश्चात अगले तीन दिनों के दौरान तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस की कमी होने का पूर्वानुमान है। वहीं आईएमडी बिहार के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज यानी कि 10 जनवरी को राज्य के उत्तरी, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण मध्य भागों के एक या दो स्थानों पर घना कुहासा छाए रहने की संभावना है। ऐसे में इसको लेकर आईएमडी बिहार के द्वारा येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं राज्य के शेष भागों में सुबह के समय हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है और ग्रीन अलर्ट जारी किया गया है। इस तरह की स्थिति राज्य में अगले कुछ स्थिति राज्य में अगले कुछ दिनों तक बने रहने की संभावना जताई गई है। दर्शक नए अवतार में देख पाएँगे गोलघर का लेजर शो। बिहार की राजधानी patna में स्थित गोलघर में अब बहुत जल्द ही लोगों को नए अवतार में लेजर शो देखने को मिलने वाला है। वहीं इसके अलावा यहाँ आने वाले दर्शकों को परिसर में लजीज व्यंजनों का स्वाद चखने का भी मौका मिलेगा। बता दें कि गोलघर में लोगों को कॉफी, बर्गर, लिट्टी चोखा, गोलगप्पा, मैगी सहित विविध तरह के व्यंजनों का आनंद उठाने का मौका मिलेगा। इसके लिए परिसर में कैफेटेरिया खोलने की तैयारी की जा रही है। इसके अलावा यहाँ बच्चों के लिए मिकी माउस का झूला और साथ ही अतिरिक्त झूले भी लगाए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गोलघर परिसर के रखरखाव, संचालन और प्रवेश शुल्क की वसूली की ज़िम्मेदारी जननायक कर्पूरी ठाकुर स्मृति संग्रहालय को दी गई है। ऐसे में अब संग्रहालय के द्वारा गोलघर परिसर में कैफेटेरिया और झूला के अलावा 200 की संख्या में विभिन्न प्रजाति के छोटे बड़े पौधे लगाने के लिए भी प्रारूप तैयार किए जा रहे हैं। मालूम हो कि परिसर में बैठने के लिए सिटिंग चेयर और टिकट काउंटर की सुविधा बढ़ाई जाएगी। गोलघर के ऊपर चढ़कर patna का नजारा देखने के अलावा लेजर शो भी शुरू करने की योजना बनाई गई है।
बारह जनवरी से शुरू होने वाले राष्ट्रीय युवा महोत्सव के लिए बिहार की टीम रवाना। 12 जनवरी 2024 से महाराष्ट्र के नासिक में राष्ट्रीय युवा महोत्सव की शुरुआत होने वाली है, जो कि 16 जनवरी 2024 तक चलने वाली है। ऐसे में महोत्सव में भाग लेने के लिए बिहार की टीम को भारतीय नृत्य कला मंदिर से कला संस्कृति युवा मंत्री जितेंद्र कुमार राय और विभाग की सचिव हरजोत कौर के द्वारा हरी झंडी दिखाकर रवाना कर दिया गया है। बता दें कि इस महोत्सव में राज्य के अड़तीस जिलों के छियालीस युवा के द्वारा भाग लिया गया है। इस बारे में विभाग के सचिव हरजोत कौर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि बिहार के अड़तीस जिलों के कलाकारों का कंपटीशन करके सिलेक्शन किया गया है। यह छियालीस वैसे कलाकार है जो पहले भी सम्मानित हो चुके हैं। वहीं उन कलाकारों के लिए प्रशिक्षक मेकअप आर्टिस्ट को भी साथ भेजा गया है। यह टीम राज्य स्तर पर अच्छा प्रदर्शन करके यहां तक पहुंची है। झारखंड के पांच कंपनियों की संपत्ति बेचेगी बिहार सरकार। बिहार सरकार की ओर से झारखंड की पांच कंपनियों की संपत्ति की नीलामी की जाने वाली है। बता दें कि इन कंपनियों के द्वारा बिहार सरकार का कर्ज नहीं चुकाया गया है। ऐसे में राज्य सरकार के द्वारा इन कंपनियों की संपत्ति को बेचकर अपनी राशि वसूलने का निर्णय लिया गया है। दरअसल बंटवारे से पहले बिहार राज्य वित्त निगम के द्वारा इन कंपनियों को कर्ज दिया गया था। कर्ज देने के बाद ही राज्य का विभाजन हो गया और यह इलाका बिहार से झारखंड में चला गया। ऐसे में राज्य विभाजन के बाद झारखंड के जसीडीह औद्योगिक क्षेत्र में औद्योगिक गतिविधि को विस्तार देने के लिए कर्ज दिए गए, लेकिन कर्ज के चुकाने में कंपनियों के द्वारा लापरवाही की गई और कर्ज नहीं चुकाया गया। बता दें कि बिहार सरकार के द्वारा झारखंड के जिन पांच कंपनियों की संपत्ति को जब्त किया जाने वाला है, उनमें जसीडीह औद्योगिक क्षेत्र स्थित Shiv electronics, Shailja automobiles, Pataliputra PVC, Aroz pharmaceutical और देवघर ग्लास शामिल है। इंडिया गठबंधन और सीट शेयरिंग को लेकर विजय चौधरी का बयान। बीते दिन जदयू के वरिष्ठ नेता और वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी के द्वारा इंडिया गठबंधन और सीट शेयरिंग को लेकर अपना बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि जदयू वर्ष 2019 में भी 17 सीट पर लड़ी थी, जिसमें हमारे 16 सांसद अभी हैं। सभी दल एक साथ बैठेंगे और सीट शेयरिंग को लेकर चर्चा होगी। घटक दलों की हैसियत के अनुसार सीट बंटवारा हो जाए तो यह गठबंधन के लिए अच्छा रहेगा, जल्द ही इसे पूरा कर लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पिछली इंडिया गठबंधन की बैठक के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा कहा गया था कि जनवरी माह में सीट शेयरिंग तय कर लिया जाएगा, लेकिन ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है, बल्कि जेडीयू और आरजेडी के नेता अपनी अपनी सीट को लेकर दावा कर रहे हैं। 16 जनवरी को हाजीपुर में जनसभा करेंगे चिराग पासवान। बीते दिन लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई, जिसमें उन्होंने जानकारी देते हुए बताया गया कि 16 जनवरी 2024 को एक ऐतिहासिक कार्यक्रम होगा, अभी तक का सबसे बड़ा कार्यक्रम होगा और भव्य आयोजन होगा। उन्होंने कहा कि मैं बार बार बोलता हूं कि हाजीपुर मेरा परिवार है, हम हाजीपुर परिवार के साथ रहे हैं, बचपन से हम हाजीपुर को देखे हैं, राजनीति का क नहीं जानते थे, तब से इसकी चर्चा करते हैं। जमुई भी मेरा क्षेत्र है। हाजीपुर की सभा में पार्टी के छोटे बड़े सभी कार्यकर्ता भी मौजूद रहेंगे। उन्होंने कहा कि 16 जनवरी को हाजीपुर में एक बड़ी जनसभा का आयोजन तय किया गया है। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव से पहले तमाम चीजें क्लियर हो जाएंगी, किसको कितनी सीट मिलेगी, कौन कहां से लड़ेगा, यह ऊपर लेवल पर होता है और सब समय पर पूरा हो जाएगा, इसमें चिंता करने की कोई बात नहीं है।
18 जनवरी को Patna आ रहे मध्य प्रदेश के सीएम मोहन यादव। आगामी 18 जनवरी 2024 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव बिहार की राजधानी Patna आने वाले हैं। ऐसे में उनके आगमन को लेकर बीजेपी कार्यकर्ताओं के द्वारा तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि Patna के बीजेपी कार्यकर्ताओं के द्वारा मुख्यमंत्री मोहन यादव का भव्य स्वागत किया जाएगा। Patna एयरपोर्ट से मोहन यादव सीधे श्री कृष्ण चेतना मंच के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल पहुंचेंगे, जहां उन्हें सम्मानित किया जाएगा। मालूम होगा इस कार्यक्रम में यादव समाज के बड़े नेता और अधिकारी भी शामिल होंगे। इसके बाद मोहन यादव बीजेपी प्रदेश कार्यालय पहुंचेंगे, जहां उनकी मुलाकात बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी समेत बीजेपी के तमाम नेताओं और कार्यकर्ताओं से होगी। इसके बाद फिर मोहन यादव इस्कॉन टेम्पल जाएंगे, जहां वह भगवान कृष्ण का दर्शन कर आशीर्वाद लेंगे। न्यूलैंड्स के पिच को लेकर आईसीसी ने लिया बड़ा एक्शन। आईसीसी के द्वारा भारत बनाम साउथ अफ्रीका के बीच केपटाउन टेस्ट मैच के पिच को लेकर अपनी असंतुष्टता दिखाते हुए बड़ा एक्शन लिया गया है। दरअसल आईसीसी की ओर से इस पिच को अनसेटिस्फाइड रेटिंग दी गई है। बता दें कि रेटिंग पिच और आउटफील्ड मॉनिटरिंग प्रक्रिया के तहत दिया गया है। मालूम हो कि भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच केपटाउन में न्यूलैंड्स पर खेला गया टेस्ट मैच पूरे दो दिन भी नहीं चल पाया था। यह इतिहास का सबसे छोटा मैच था। इस मैच में केवल 107 ओवर यानी कि 642 गेंदें ही फेंकी गई थी। बता दें कि ICC match referee Chris Broad ने अपनी रिपोर्ट सौंपी, जिसमें मैच अधिकारियों की चिंता व्यक्त की गई और केपटाउन में न्यूलैंड्स पिच को अनसेटिस्फाइड माना गया। ब्रॉड ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि न्यूलैंड्स के पिच पर बल्लेबाजी करना काफी ज्यादा मुश्किल था। पूरे मैच के दौरान गेंद तेजी से और कभी-कभी खतरनाक तरीके से उछली थी, जिससे शॉट लगना खेलना मुश्किल हो गया था। कई बल्लेबाजों के दस्तानों पर गेंद लगी और अजीब उछाल के कारण कहीं विकेट करें। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारतीय चाय अठारह सौ उनतालीस में इंग्लैंड पहुंची। प्रोफेसर मधुसूदन गुप्ता ने 1836 में पहली बार मानव शरीर की आंतरिक संरचना का अध्ययन किया। भारत सरकार ने उन्नीस में स्वर्ण नियंत्रण योजना की शुरुआत की, जिसके तहत 14 कैरेट से अधिक के गहनों पर पाबंदी लगा दी। प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 2006 से 10 जनवरी को प्रतिवर्ष विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। कार निर्माण की अग्रणी ऑटोमोबाइल कंपनी टाटा मोटर्स ने एक लाख रुपए वाली कार नैनो का 2008 में पेश किया। अशोक कजारिया ने PhD chamber of commerce and industry का वरिष्ठ उपाध्यक्ष पद 2009 में संभाला। अठारह सौ छियासी में भारत के शिक्षाविद, अर्थशास्त्री एवं न्यायविद जॉन मथाई का जन्म हुआ। अठारह सौ चौरानवे में कवि एवं लेखक पी लक्ष्मीकांतम का जन्म हुआ। 1908 में हिंदी के निबंधकार और साहित्यकार पद्म नारायण राय का जन्म हुआ। 1933 में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित पंजाबी साहित्यकार गुरदयाल सिंह का जन्म हुआ। 1940 में भारतीय पार्श्व गायक और शास्त्रीय संगीतकार के जे येसुदास का जन्म हुआ। उन्नीस सौ उनचास में फिल्म निर्माता अल्लू अरविंद का जन्म हुआ। उन्नीस सौ चौहत्तर में भारतीय अभिनेता ऋतिक रोशन का जन्म हुआ। कोलकाता के निर्माता के रूप में जाने जाने वाले जाब चार्नोक का सोलह सौ बानवे में निधन हुआ। प्रसिद्ध राजनेता एवं लेखक संपूर्णानंद का उन्नीस सौ उनहत्तर में निधन हुआ। टोक्यो जापान युद्ध अपराध न्यायाधिकरण में भारतीय न्यायाधीश राधा विनोद पाल का उन्नीस सौ में निधन हुआ। प्रसिद्ध कवि एवं नाटककार गिरिजा कुमार माथुर का उन्नीस सौ चौरानवे में निधन हुआ। प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री नाडिया का उन्नीस सौ छियानवे में निधन हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री फ्री सिलाई मशीन योजना 2023 के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। ऐसी कड़ी में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री फ्री सिलाई मशीन योजना 2023 के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि ऐसा दावा किया जा रहा है कि देश की महिलाओं को रोजगार प्रदान करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री फ्री सिलाई मशीन योजना 2023 के तहत महिलाओं को फ्री में सिलाई मशीन उपलब्ध करवाया जा रहा है। पीआईबी ने अभी ट्वीट में आगे लिखा है, केंद्र सरकार ऐसी कोई योजना नहीं चला रही, यह ठगी का एक प्रयास है, कृपया सावधान रहें। व्हाट्सएप में अब आप खुद बना पाएंगे अपना मनपसंद स्टिकर। व्हाट्सएप में फिलहाल अगर आप स्टिकर के जरिए एक दूसरे से बातचीत करते हैं या अपनों को इस खास तरीके से किसी त्योहार की बधाई देते हैं तो इसके लिए आपको स्टिकर पैक को डाउनलोड करना पड़ता है। अगर आप डाउनलोड नहीं भी करते हैं तो आपको दूसरों के द्वारा भेजे गए स्टिकर को फेवरेट के रूप में मार्क करना पड़ता है ताकि आप इन्हें आगे भेज पाएं। हालांकि जल्द कंपनी थर्ड पार्टी ऐप्स पर आपकी निर्भरता को खत्म करने वाली है। आप खुद ऐप से अपना मनपसंद स्टिकर बना पाएंगे। व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो के मुताबिक कंपनी ने व्हाट्सएप आईओएस बीटा टेस्टर्स को चैटिंग के दौरान भेजे गए स्टिकर को एडिट कर अपने पसंद का स्टिकर बनाने का ऑप्शन दिया है। इसके साथ ही कंपनी ने एक नया ऑप्शन क्रिएट योर ओन नाम से दिया है। इस पर क्लिक कर आईओएस यूजर्स गैलरी से किसी फोटो का स्टिकर बना सकते हैं, साथ ही इसे एडिट भी कर सकते हैं। इस नए फीचर की वजह से यूजर्स को थर्ड पार्टी ऐप्स की जरूरत नहीं पड़ेगी और वे व्हाट्सएप के अंदर ही स्टिकर्स को बना पाएंगे। फिलहाल ये अपडेट कंपनी ने आईओएस बीटा टेस्टर्स के लिए जारी किया है। जल्द ही अपडेट एंड्रॉइड बीटा टेस्टर्स को भी मिल सकता है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कहाँ में दिवसीय वैश्विक निवेशक सम्मेलन 2024 शुरू हुआ है? Option A Chennai, option B Thiruvananthapuram, option C Odisha, option D Assam. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चेन्नई। अगला सवाल, हाल ही में किस तिथि को महायान नव वर्ष मनाया गया है? ऑप्शन ए 4 जनवरी, ऑप्शन बी 5 जनवरी, ऑप्शन सी 6 जनवरी, ऑप्शन डी 7 जनवरी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 7 जनवरी। अगला सवाल, हाल ही में भारत और किस देश ने अपने एक साल के इतिहास में अब तक का सबसे छोटा टेस्ट खेला है? Option A Sri Lanka, option B दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन सी रूस, ऑप्शन डी यूक्रेन।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी दक्षिण अफ्रीका। अगला सवाल, बिहार के स्वराज्य पार्टी की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन ए फरवरी 1922, ऑप्शन बी फरवरी 1924, ऑप्शन सी फरवरी 1921, ऑप्शन डी फरवरी 1923। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी फरवरी 1923। अगला सवाल, बिहार में स्वराज्य पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे? Option A Rajendra Prasad, option B Shri Narayan Prasad, option C Brajkishore Prasad, option D Dharanidhar Prasad. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी श्री नारायण प्रसाद। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया उनके नाम है मोहम्मद शकीर हुसैन, लक्ष्मी मेहता, राजकिशोर महतो, विवेक मिश्रा, मनोज कुमार, रविशंकर, ऋषिकेश शाह, अंजुम खातून, धनंजय कुमार, कौशल मंडल, अनवर करीम खान, भारती कुमारी, उमेश ऋषिदेव, धर्मेंद्र पासवान, प्रमोद कुमार, बसंती कुमारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बिहार की शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा जो कदम उठाए जा रहे हैं उस पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।